Hello traders and welcome to the studio. Ramco cement को आज के दिन हम ट्रेड कर रहे हैं। एक काफ़ी important topic supply and demand. कई तरह से कई लोग इसको पढ़ते हैं, समझते हैं, समझाने का तरीका, समझने का तरीका सबका अपना अपना होता है। आज हम कोशिश करेंगे सप्लाई एंड डिमांड को बहुत अच्छी तरह से समझा दिया जाए इन अ प्रैक्टिकल मार्केट। ऐसा नहीं है कि हमने कहीं पर सप्लाई मार्क किया और उसका बैक टेस्ट कर दिया कि यहाँ पर बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, डिमांड मार्क किया देखो ये बहुत अच्छा वर्क कर रहा है, ऐसे ऐसे काम करेगा बताया, फिर हमने बैक टेस्ट करवा देने। लाइव मार्केट रैमको सीमेंट का ये अपना ट्रेड चल रहा है। हमने किस तरह से इस कॉन्सेप्ट का यूज़ करके रैमको सीमेंट को ट्रेड किया, क्योंकि जनरली डिक्रीजिंग और फॉलिंग रोज के अकॉर्डिंग ही हम अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, या फिर मदर कैंडल का फॉर्मेट हो गया। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ ये दो ही प्रोसेस हैं अपने, या ये दो ही सिस्टम्स हैं जिसके अकॉर्डिंग हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं। इसके अलावा भी सिस्टम्स हैं, लेकिन ये रहता है कि पब्लिकली वो चीज़ें हम शेयर नहीं करते। उन्हीं सब में से एक सप्लाई एंड डिमांड भी है कि जब हमारे पास कोई भी tool like decreasing and falling rows का नहीं होता, तब हम लोग इन सारे कॉन्सेप्ट्स का यूज़ करते हैं। बहुत अच्छी तरह से इस कॉन्सेप्ट को हम क्लियर करने की कोशिश करेंगे। मूव काफ़ी अच्छा आ रहा है। सो ट्रेड हमने कितने बजे लगाया, स्टॉप लॉस कितने बजे लगाया, टारगेट पॉइंट्स हमारे कितने हैं, एंट्री के कंफर्मेशन, स्टॉप लॉसेस के कंफर्मेशन, टारगेट्स के कंफर्मेशन, प्रॉपर वॉल्यूम और प्राइस की रीडिंग्स क्या रही है, हायर टाइम फ्रेम पर अपने लेवल्स हमने किस तरह से निकाले, एक एक चीज़ हम क्लियर करेंगे। TELEGRAM CHANNEL का डिस्क्रिप्शन में लिंक है। बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि जो वहाँ पर भी हम डिस्कस करते हैं। इसके अलावा चैनल पर अगर आप पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट्स जरूर कीजिएगा। ये सब रिपीट इसलिए करते हैं क्योंकि बहुत मेहनत लगती है इस तरह के वीडियोस बनाने में, इसके ऊपर काम करने में, पब्लिश करने में, आप लोगों तक पहुँचाने में। आप अगर सिर्फ एक लाइक और एक कॉमेंट कर दोगे तो उससे बहुत इंकरेजमेंट मिलती है। एक बार, दो बार, तीन बार आप इसे रिपीट करके देखिएगा। I hope and I am sure कि आपको हेल्प करेगा ही करेगा। एंट्रीज जो हमारी है 902.40 पर तो हमने अपने ऑर्डर्स लगाए थे। ऑर्डर यहाँ पर नहीं, थोड़ा सा 20-25 पैसे ऊपर नीचे मिला है। स्टॉप लॉसेस हमने 897.55 पर लगाए हुए हैं। एक चीज़ जो सबसे ऊपर है ट्रेडिंग में, जो सबसे सुप्रीम है, वो है मैनेजमेंट। ट्रेड बुक ओपन करते हैं फटाक से। इस वक्त का जो प्रॉफिट है करीब 8000 के अराउंड का चल रहा है एंड अभी हम इसे इत्मीनान के साथ होल्ड करेंगे। हो सकता है प्राइस के मोमेंटम्स देख करके कभी वॉल्यूम्स के स्पाइक्स बहुत आ जाते हैं तो लगता है कि नहीं मोमेंटम्स बड़े होंगे। कभी वॉल्यूम्स बिल्कुल थिन हो जाती हैं, एकदम ड्राई वॉल्यूम्स हो जाती हैं, तो लगता है कि ये साइडवे हो जाएगा। किसी रेंज को प्राइस ब्रेकआउट हैवी वॉल्यूम से कर देता है, कभी हैवी वॉल्यूम से ब्रेकआउट करने के बाद में वापस से रेंज के अंदर आ जाता है। इस तरह के जो सिम्टम्स होते हैं वो एक तरह से साइडवेज मार्केट को रिप्रेजेंट करते हैं। ये हम आपसे इसलिए बता रहे हैं, मे भी हो सकता है आज अपना ये स्टॉक जिस लेवल पर है उस लेवल पर भी रह सकता है। उम्मीद तो ज़्यादा की है, अगर हम श्योर हैं कि इसी लेवल पर रह सकता है तो फिर तो वेट करने का कोई फ़ायदा नहीं, फिर तो हमें यहाँ से एग्जिट हो जाना चाहिए।
मेरे एनालिसिस के अकॉर्डिंग में भी चांस है कि ये थोड़ा सा साइडवेजनेस हमें दिखा सकता है या हो सकता है इसी प्राइस पर ये थोड़ा सा ऊपर नीचे करता रहे और यहीं पर कहीं क्लोज हो जाए। फिलहाल हम लास्ट तक वेट करेंगे, स्टॉप लॉस को टच भी नहीं करेंगे, जहां हमारा स्टॉप लॉस लगा हुआ है वहां लगा रहेगा। एक टैग के अकॉर्डिंग आपके द्वारा किया गया हर एक ट्रेड अलग होता है और हर ट्रेड एक नया लर्निंग लेकर के आता है। हर ट्रेड का एक्सपीरियंस अलग होता है। पिछले ट्रेड को हमने जब एग्जीक्यूट किया तो उसमें क्या क्या डिफ़िकल्टीज़ हुई हैं उसे थोड़ा सा प्रिपेयर करते तो फिर नेक्स्ट ट्रेड में हमें थोड़ी सी और स्ट्रेंथ मिलती है। ऑर्डर बुक ओपन करेंगे, यहाँ पर टोटल देखो हमने दो ऑर्डर्स लगाए हुए हैं। टाइमिंग्स बराबर आपको शो हो रही हैं कि मॉर्निंग में कितने बजे हमने अपना बाइंग ऑर्डर लगाया। करीब 10-15 मिनट के डिफरेंस पर हमने अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर लगा दिया था। एंट्री हमने जो कोशिश की थी नौ सौ दो रुपये चालीस पैसे पर लगाने के लिए, बट ये ऑर्डर हमारा एग्जीक्यूट हुआ है नौ सौ दो रुपये पंचानवे पैसे पर। करीब पचास पचपन पैसे के आसपास का डिफरेंस है। इतना चलता है, कभी कभी ऐसा होता है, हर बार नहीं होता, बहुत बार तो ऐसा होता है जो हम ऑर्डर लगाते हैं बिल्कुल वहीं पर हमको प्राइस मिलता है। 953 पर ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था, दस बजकर नौ मिनट पर हमने अपने स्टॉप लॉसेस लगा दिए थे। 618 क्वान्टिटीज़ हैं। टारगेट्स के ऑर्डर्स अभी हमने लगाए नहीं है, जब हमें निकलना होगा तब उस वक्त की मार्केट कंडीशंस को देखते हुए हम एग्जिट हो जाएंगे। सो ये तो अपनी ऑर्डर बुक और ये अपना प्रॉफिट है जो कि चल रहा है। अब बढ़ेंगे चार्ट्स के ऊपर। चार्ट्स में एक एक चीज़ आज समझने की कोशिश करना, क्योंकि जितनी भी कैंडल्स हम इसके अंदर आज रीड करेंगे या जनरली जितने भी हम ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं उसमें कैंडल से कैंडल का जो रिलेशन होता है, जिस तरह से वो को रिलेट करती हैं, आपस में कट करती हैं, वापस से रीज्वाइन कर, करती हैं कैंडल्स अपनी प्रीवियस मास्टर कैंडल को। वॉल्यूम्स के क्या पार्टिसिपेशंस होते हैं उसके अंदर, प्रीवियस जितने भी ट्रेड्स हम एग्जीक्यूट कर चुके हैं, जितने हमने वीडियोस अपलोड किए हैं, आप उन वीडियोस को देखो। वॉल्यूम्स के बारे में जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करो, ये हम बोलते हैं। लेकिन बहुत ज़्यादा जब आप किताबें, पेज और ये सब खोल करके बैठ जाओगे तो फिर वो कंफ्यूज करती हैं। लाइव मार्केट में प्रैक्टिकल्स करो। इतनी ज़्यादा वॉल्यूम्स आ गई इतनी देर में। ये लोअर टाइम फ्रेम पर होने वाले रिएक्शंस हैं। पूरी रीडिंग जो है इसकी मेन पार्ट जो है वो होता है हायर टाइम फ्रेम पर, जो आप अपना पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालते हो। हायर टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शन इसका सोर्स ऑफ एनर्जी होता है। सो सीधे अभी हम लोग चलेंगे हायर टाइम फ्रेम पर, और हायर टाइम फ्रेम पर देखिए मूव कितने बड़े बड़े हो रहे हैं। अभी तो प्रॉफिट्स भी इंक्रीज हो रहे होंगे। फिलहाल चलते हैं डे टाइम फ्रेम पर। टारगेट तक पहुंचने में थोड़ा सा इसको समय लगेगा अभी। अब इस ड्राइंग के थ्रू समझो, सप्लाई हमेशा अप साइड की तरफ होती है, जिसे price action में कहते हैं रेजिस्टेंस। डिमांड डाउन साइड की तरफ होते हैं, यानी कि ये सपोर्ट पॉइंट्स होते हैं। सप्लाई और डिमांड में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। कई बार वो सप्लाई <laughs> नीचे की तरफ और डिमांड अप साइड की तरफ एज्यूम कर लेते हैं। देखो, सप्लाई सिर पर रहेगी, ऊपर रहेगी हमें, डिमांड नीचे की तरफ। सप्लाई के अपोजिट डायरेक्शन में डिमांड, तो सप्लाई सर के ऊपर मतलब अप साइड में आपकी सप्लाई होगी और डिमांड नीचे की तरफ। याद रखना, याद रखने में आसानी होगी आपको। सप्लाई में होता क्या है कि अप साइड की तरफ अगर सप्लाई ज़्यादा है तो प्राइस वहीं से कोशिश करता है टर्न हो जाता है, या फिर उसी जगह पर रेजिस्टेंस की तरह रिएक्ट करने लगता है, या फिर जो डिमांड जोन होता है, प्राइस अपने डिमांड पर अगर रिएक्ट कर रहा है एक सपोर्ट की तरह, या फिर अगर डिमांड ज़्यादा है तो प्राइस हमारा सपोर्ट की तरह रिएक्ट करने लगता है उस लेवल पर जहाँ पर डिमांड ज़्यादा है। अच्छा, एक शब्द होता है फुटप्रिंट्स। फुटप्रिंट्स को आप ऐसे समझो, अब इमेजिन करो कि ये कोई बड़ी सी शार्क है। अब इस बड़ी शार्क के आगे छोटी मोटी जो मछलियाँ होंगी वो क्या करेंगे, वो अगर इस बड़ी शार्क के सामने आकर के बैठ जाएंगे तो इसमें तो कोई बहादुरी नहीं है, वो तो सांस लेगी और आप गायब हो जाओगे उस जगह से, या तो उसके पेट के अंदर चले जाओगे या तो फिर इतनी दूर गिरोगे आप वापस आने के लायक नहीं बचोगे। अब आप उसके सामने खड़े हो, नहीं, आपकी अकलमंदी या आपकी स्मार्टनेस इसी में है कि आप उसके साइड बाय साइड चलो, जहां वो जा रही है चुपचाप चलते रहो, वो गलत जगह तो जाएगी नहीं। उससे लग करके चलोगे तो हो सकता है आपकी स्पीड में भी बढ़ोतरी हो, आप स्पीड से आगे की तरफ चलो। अगर आप उसके साथ चलोगे तो फिर बहुत मुश्किल है कि उस शार्क से अगर कोई बड़ी शार्क आएगी तभी ये हिलेगी, तभी ये रुकेगी, वरना तो ये एक रास्ते चली जाएगी जिसकी पॉसिबिलिटीज़ बहुत कम है, वो एक रास्ते सीधे चलती चली जाएगी। दूसरा, अगर वो कुछ खाएगी, बेशक अगर कुछ खाएगी तो फिर कुछ वेस्टेज भी होंगे, वो वेस्टेज इनके लिए काफ़ी होते हैं, इनका पेट भरेगा, बहुत अच्छे से पेट भरेगा इनका। तो अगर हम बड़ी शार्क के साथ उसके पीछे उसके साइड बाय साइड चलें तो बहुत सारे फ़ायदे हैं ना। दूसरी चीज़, अब अगर आपसे कोई बड़ा कैपिटल हैंडलर यहाँ से जा चुका है तो इन फुटप्रिंट्स को आप ऐसे समझो, देखो ये बहुत बचकाने बहुत छोटे छोटे एग्जाम्पल लग रहे हैं कि क्या ए बी सी डी करके पढ़ा रहा है, सिंपल सी जो चीज़ है वो बताओ ना, आसान है, बहुत आसान, ये बच्चों वाली ही चीज़ लगेगी। अगर आपको ये सारी बात मेरी समझ में आ रही ना तो ये फिर ये बच्चों वाली ही चीज़ें लगेंगी, इतनी मुश्किल है नहीं। एक साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग अगर आप किसी भी टॉपिक को बहुत सरल भाषा में नहीं समझा पा रहे तो इसका सीधा सा अर्थ ये होता है कि अभी भी आप उस टॉपिक को खुद भी अच्छे से समझ नहीं पाए हो। भले ही वो कितना हार्ड कितना ही कॉम्प्लिकेट क्यों ना हो, आपकी ड्यूटी बनती कि आप उसको सरल से सरल भाषा में समझाओ और ये सामने वाले को समझ आना चाहिए। अगर समझ नहीं आ रहा तो ये आपकी गलती है, उसकी गलती नहीं है। आप उसको ब्लेम नहीं कर सकते, तुमको तो आता ही नहीं है, बेवकूफ़ हो, मंद बुद्धि हो, डम्ब, ये ये कोई एक्सक्यूज़ नहीं होता। अगर आपको ये सारी बातें मेरी समझ में आ गई ना तो ये सब कुछ नहीं है, ये बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं। अब हम जिन फुटप्रिंट्स के आपको बा, आपसे बात कर रहे हैं, इसका दूसरा एग्जाम्पल आप देखो कि जैसे मान लीजिए आपको कहीं जाना है या आपसे बड़ा कोई कैपिटल हैंडलर, जैसा अभी हमने कहा कि बड़ा पैसा ले करके जो ट्रेड कर रहा है या जो इन्वेस्टमेंट कर रहा है ना, वो एक फुटप्रिंट छोड़ता है, वो जिस रास्ते से गया ना वो कुछ ना कुछ निशान अपने छोड़ के जाएगा ही जाएगा। अब आपका काम क्या है कि चुपचाप वो जहाँ जहाँ जैसे जैसे गया चलते रहो, काम हो जाएगा। नए रास्ते हमें नहीं ढूंढने हैं, जो ऑलरेडी बन चुके हैं उसी के पीछे पीछे हम चले जाएंगे। नए रास्ते ढूंढने का काम जिनके पास ज़्यादा कैपिटल है, जिनके पास रिसोर्सेस हैं, उनको निकालने दो। फुटप्रिंट्स का मतलब कि एक एरिया ऐसा होता है कि जहां पर प्राइस हमारा रुक जाए, वो अपने लिए एक सोर्स ऑफ एनर्जी बनाता है। प्राइस हमारा इस एक जगह पर रुका, अब हम ये देख रहे हैं कि प्राइस हमारा दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार रुक चुका है। कोई एक स्विंग है, स्विंग के ऊपर जाकर के प्राइस वापस उस स्विंग उसी सेम स्विंग पर सपोर्ट ले रहा है। मतलब कि ये फुटप्रिंट्स हैं, इन्हें पहचानो, इन्हें देखो। ऐसा तो नहीं है कि मार्केट चल जाती तब आपको ये सारी बातें समझ में आती हैं। फिर से प्राइस अगर अप साइड की तरफ निकल गया तो कहीं ना कहीं जाकर के रुकेगा। प्राइस जहां पर स्टॉपेज ले रहा है आपको वो जगह देखनी होगी। रेजिस्टेंस फिर से ब्रेक करेगा, फिर से प्राइस एक ही दिशा में भागेगा। दूसरी चीज़, प्राइस हमेशा भागता नहीं रह सकता, वो कभी भी अप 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 ऐसे नहीं चलेगा। प्राइस अप साइड वे अप, एक तीन स्विंग्स का कॉन्सेप्ट हमने आपको बताया था। साइड वे जाएगा एट लास्ट ऊपर ही, लेकिन ये कुछ साइडवेज मूव दिखाते हुए ऊपर की तरफ जाएगा। ये जो साइडवेज मार्केट होती है ना, यही तो ट्रेड्स की अपॉर्चुनिटीज़ होती हैं, इन्हीं को तो मिस नहीं करना है। और 90% लोग क्या करते हैं, जब प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा होगा तो ग्रीन कैंडल दे करके बाई कर लेंगे, प्राइस नीचे जा रहा है तो रेड कैंडल दे करके शॉर्ट कर देंगे। उसके बाद में सांसें उल्टी चलने लगती है उनकी। सही चीज़ सही टेक्निक पहचानोगे ना आप दुनिया की कोई मार्केट ट्रेड कर लोगे।
समझदारी है इसमें।
जैसे बैंक निफ्टी में प्राइस एक्शंस काम करते हैं, वैसे स्टॉक्स में प्राइस एक्शंस काम करते हैं, अलग तो काम करते नहीं।
लोग भाग।
पहले इक्विटी में प्रॉफिटेबल बनो। जो चीज़ें बताई जा रही हैं, वॉल्यूम्स को अगर हम पढ़ना बता रहे हैं तो उसके पीछे कुछ लॉजिक्स हैं, कुछ टेक्निक्स हैं, कुछ मेहनत है, कुछ उसके पीछे की साइकोलॉजी है, उसको पढ़ो, समझो, कोरिलेट करो, प्राइस को, वॉल्यूम्स को बहुत आराम से कर लोगे आप। अदरवाइज़ इधर उधर घूमते रह जाओगे, हाथ कुछ नहीं लगेगा, लॉस लगेगा और थोड़े दिन के बाद मार्केट से गायब। तो ऐसी नौबत मत आने दो, शुरुआत में ही खुद को इतना स्ट्रांग बना लो कि आप दुनिया की किसी मार्केट में ट्रेड करो। बड़ी कैपिटल कभी मार्केट में लेकर के आना नहीं। अगर आप कैपेबल हो तो छोटी कैपिटल को ही बड़ा आप कर लोगे, लेकिन अगर कैपेबल नहीं हो, आप भले दो लाख, तीन लाख, चार लाख, पाँच लाख, पचास लाख रुपए लेकर के आओ, लास्ट में बचता कुछ नहीं है, क्योंकि कैपेबिलिटी तो आप लाए ही नहीं। इतनी सारी मार्किंग्स हैं, ये सब हम कर देंगे रिमूव। अब यहाँ पर हमें मार्किंग्स अपनी शुरू करनी है। आप ये देखो कि इसमें ऐसा कौन सा एरिया है जहाँ पर प्राइस ने बार बार रिएक्ट किया है। अभी वॉल्यूम्स को हम ओपन करेंगे थोड़ी देर में। एक जोन हम ये वाला मार्क कर लेते हैं। इसके बाद में हम देख रहे हैं दूसरा कौन सा है, ये तो चलो अप साइड की तरफ हमने मार्क कर लिया, ये हो गया मेरा सप्लाई। अभी डिमांड जोन को मार्क करिए, तो डिमांड जोन के लिए हम क्या करते हैं, मोटा मोटा अगर देखेंगे तो एक सप्लाई जोन हमारे पास आ गया, एक डिमांड जोन आ गया, जिसे निकालने के लिए हमने किसी तरह के टेक्निकल एस्पेक्ट का यूज़ नहीं किया, सिंपली हमने नेकेड आइज का यूज़ किया। अभी जब आप वॉल्यूम्स को ओपन कर लोगे तो देखोगे कि जैसे ही प्राइस आपका आपके डिमांड या फिर सप्लाई जोन पर टच करता है ना, यहाँ पर वॉल्यूम्स इंक्रीज हो जाते हैं, वॉल्यूम्स बढ़ जाते हैं। वॉल्यूम जब इंक्रीज हो रही है हमारी हमारे लेवल पर, तो क्या होता है कि हमारे लेवल्स के स्ट्रांग होने की वो एक निशानी या वो एक तरह का सिम्टम होता है। यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट, सबसे ज़्यादा वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हमारे इस जगह पर हुए। यहाँ पर देखो इस ब्लैक वाली कैंडल में, यहाँ पर इस ब्लैक वाली कैंडल में, कहीं पर भी देख लो इस ब्लैक वाली कैंडल में देखो वीएसए फॉर्म हुआ। वीएसए मतलब कि ये सुपर स्ट्रॉन्ग। वीएसए वाली जितनी भी चीज़ें वो सारी हम क्लास में ही कवर करते हैं, जो मोटी मोटी चीज़ें, बड़ी बड़ी चीज़ें। एक ऊपरी सतह के अकॉर्डिंग अगर देखें तो वीएसए में ऐसा कुछ नहीं कि उसको हम एक या दो मिनट में समझा पाएँ। फिलहाल आज के टॉपिक भी नहीं है, सो supply and demand, अभी हमने क्या किया ना, एक नेकेड आई से अपने लेवल से हमने ड्रॉ कर। ओके, अब आप इसमें भी रीडिंग्स करो। हमने क्या कहा, एक तो हमने क्या कहा कि एक तो इस तरह से हो गया, प्राइस हमारे लेवल पर रिएक्ट कर रहा है, ठीक, हमें समझ में आ गया। अब आप क्या करो ना, कैंडल बाई कैंडल इसको रीड करो, वो ज़्यादा हेल्पफुल होगा आपके लिए। अब इन सारी मार्किंग्स को हम रिमूव कर देते हैं। अगर ये मेरा स्विंग एरिया है, हम आपको दिखाते हैं स्विंग मार्क करके। थोड़ा सा हो सकता है आप लोगों को ये बोरिंग लगे, लेकिन अगर सीखना है, पढ़ना है तो फिर देखना पड़ेगा। एक स्विंग लो, हमने हाई मार्क कर लिया, swing low again high mark कर लिया, swing low again high mark कर लिया, low low again high mark कर लिया, लो अगेन हाई। अब यहाँ पर अभी हमने नेकेड आई से मार्किंग की थी। अब हम क्या करते हैं ना, जो भी हमने स्विंग्स लिए हैं उन स्विंग्स को आप पढ़ो, पढ़ करके मार्किंग करो। सबसे पहली चीज़ तो जो हमें दिख रही है वो ये स्विंग्स आर शिफ्टिंग अपसाइड, ये अपने लोस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं, किसी भी हाल में ये अपने लोस को प्रोटेक्ट कर रहे हैं। एंड हाइज यहाँ से देखो लगातार ब्रेक हो रहे हैं, हाइज ब्रेक हो रहे हैं, लोज शिफ्ट हो रहे हैं। क्या मतलब है, इतनी सिंपल सी चीज़ है। प्राइस अगर अपने सपोर्ट को प्रोटेक्ट करके अपसाइड की तरफ भाग रहे हैं, मतलब कि ये तो स्ट्रांग है ना। तो यहाँ पर इसके जितने भी, अ, जो डिमांड्स हैं, डिमांड इंक्रीज हो रही है, सप्लाई है ही नहीं। जब डिमांड हमारी इतनी ज़्यादा है कि प्राइस अपने डिमांड जोन पर आकर के सीधे भाग जाता है ऊपर, और उतनी सप्लाई इसको नहीं मिल पा रही है, तो अगर सप्लाई नहीं मिलेगी, डिमांड बढ़ जाएगी, तो प्राइस तो ऊपर ही जाएगा ना, फिर तो किसी कीमत पर ही रुकने वाला नहीं है, अपसाइड की तरफ भाग रहा है। और जैसी सप्लाई क्रिएट होती है या फिर नया डिमांड बन जाता है, प्राइस उसके ऊपर भाग जाता है, सप्लाई हो ही नहीं पा रही उतनी जितनी डिमांड। हमें ये समझ में आ गया। अब अपने ट्रेड करने के लिए हमें अपने लेवल्स निकालने हैं। अब लेवल्स हम लोग कैसे निकालेंगे, बहुत पीछे से नहीं, सबसे लेटेस्ट आपको स्विंग्स मार्क कर लेने, सबसे लेटेस्ट। तो लेटेस्ट स्विंग कौन से हैं, ये लो। अब ये जो हाई और लो मार्क किया है, आपको इसकी कहानी हम बताते हैं। जो हाई हमने मार्क किया, इसमें हमने किसी एक कैंडल का हाई मार्क किया है। आप जिस कैंडल का हाई मार्क करोगे ना, आप उसी कैंडल का लो मार्क कर लो, आपको रिवर्सल्स मिल जाएंगे। अगर यहाँ पर एक स्विंग हाई है, अगर ये अपना एक स्विंग हाई है, तो क्या लो को हम एक डिमांड जोन मान सकते हैं? प्राइस अपने डिमांड जोन के नीचे नहीं, ये सप्लाई ब्रेक कर रहा है बार बार। जितनी भी सप्लाई है, डिमांड्स इतनी ज़्यादा है हालांकि कि वो डिमांड अप साइड की तरफ ब्रेक हो रही है। अब यहाँ पर इस ब्लैक वाली कैंडल का अगर हम हाई मार्क करें तो क्या लो मार्क, क्या लगता है देखने से, इन दो लाइंस को देखने से प्रीवियस हम मार्क करते चले आ रहे हैं ना, हमें ये मालूम है कि हमें किस जगह से ट्रेड करना है और ये टोटली अप साइड की तरफ है। अब हमने इस ब्लैक वाली कैंडल को मार्क कर लिया, लो एक डिमांड और हाई एक सप्लाई जोन, डिमांड्स बढ़ रही हैं, डिमांड के ऊपर ही प्राइस है एंड सप्लाई बार बार ब्रेक हो रही है, सप्लाई ब्रेक हो रही है। इससे फ़ायदा क्या हुआ कि हम लोगों ने सिर्फ सप्लाई डिमांड नहीं पढ़ा, सप्लाई एंड डिमांड कौन सी कैंडल पर क्रिएट हो रही है ये भी हमको समझ में आया।
और ऐसे वैसे नहीं, हाई वॉल्यूम से क्रिएट हो रही हैं एंड हाई वॉल्यूम से ब्रेक हो जा रही हैं। हमें ट्रेड इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई से करना है, क्योंकि यही एक सही और सेफ जगह है काम करने की। यहाँ से अगर हम लोग ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं तो स्टॉप लॉसेस भी छोटे आएंगे एंड मूव्स भी हमको बड़े मिलेंगे। अब हम लोग रीडिंग्स कर सारी मार्किंग हम लोग यहाँ पर ये दो मार्किंग्स हम कर देते हैं डिलीट। हम करते हैं हाई मार्क या हाई और लो दोनों ही चलिए मार्क कर लेते हैं। आप देखो इस कैंडल में फिर हुआ क्या है, फिर आगे की तरफ हम लेकर के चलते हैं। यहाँ पर वॉल्यूम्स एंड प्राइस का जो गेम हुआ है कि देखो प्राइस अपने लो को ब्रेक नहीं कर रहा है एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स इसने इंक्रीज कर दी। वापस से प्राइस देखो डाउन साइड की तरफ आया, इसने हाई वॉल्यूम के साथ में डाउन साइड की तरफ अपनी क्लोजिंग की थी। अब अगर प्राइस हमारा वीक है तो यहाँ से नीचे की तरफ निकल जाए, लेकिन देखिए अगले ही दिन बारह को इतनी वॉल्यूम्स आई और प्राइस ने अपनी ब्लैक वाली कैंडल का हाई तक ब्रेक कर दिया। अब देखिए हाई ब्रेक हुआ, जबकि लो ब्रेक करने में कितने दिन इसको लग गए थे, एक दो तीन चार पाँच, पाँच दिन के बाद यहाँ जाकर के कहीं लो ब्रेक हुआ था, लेकिन अगले ही दिन फिर से ग्रीन कैंडल लगी। मतलब प्राइस अपने लो पर रुक नहीं रहा है, इसके अंदर जो डिमांड्स है वो इंक्रीज हो रही हैं। इन डिमांड्स की वजह से हो क्या रहा है कि प्राइसेस के अंदर स्पाइक आ रहे हैं, प्राइस जैसे अपने सपोर्ट पर आ रही है अपसाइड की तरफ भाग जाता है, डिमांड्स इंक्रीज हो रही हैं और सप्लाई लगातार ब्रेक हो रही है, सप्लाई ब्रेक हो जा रही है बार बार। इस कैंडल के हाई पर थी हमारी सप्लाई जो कि हाई वॉल्यूम से ब्रेक हो गई। अब अगर दोनों में कंपेरिजन करो, अगर यहाँ पर गलती से प्राइस नीचे की तरफ निकला था तो ये ऊपर की तरफ आ गया, हो सकता है यहाँ पर भी वही हुआ हो, प्राइस मान लो एक फॉल्स सिग्नल इसने दिखाया हो, वैसे हो सकता है फॉल्स सिग्नल ये भी हो कि सप्लाई को बस ये फॉल्स यूं ही ब्रेक कर रहा है, ट्रैप कर रहा है हम लोगों को। तो फिर क्या करना चाहिए, इसे नीचे की तरफ गिर जाना चाहिए। अगर ये ब्लैक कैंडल हमारे इस सपोर्ट को ब्रेक कर रही है, फिर से समझिए, अगर ये ब्लैक कैंडल हमारे डिमांड्स के ख़त्म होने की तरफ इशारा कर रही है, अचानक से ऊपर की तरफ चला गया। अगर ये ग्रीन कैंडल सप्लाई के बढ़ने का इशारा कर रही है तो हो सकता है ये भी फॉल्स हो, जैसे ये फॉल्स था, प्राइस ऊपर निकल गया, हो सकता है यहाँ से भी नीचे की तरफ आ जाए। हम वेट करेंगे क्योंकि लेवल्स तो हमारे पास हैं, अब हमें किस दिन काम करना है ये हमें देखना होगा। अब प्राइस देखो अप साइड की तरफ भागा, अगले दिन फिर से नीचे की तरफ आ गया, लेकिन वॉल्यूम्स कहाँ हैं, वॉल्यूम्स तो हैं ही नहीं। जैसे कि यहाँ पर वॉल्यूम्स नहीं थी, प्राइस नीचे तो आ गया, अब ऊपर जाना तो वॉल्यूम्स कहाँ हैं, अगले दिन आई वॉल्यूम और प्राइस अचानक से भाग गया। अब अगर नीचे की तरफ गिरना है तो फिर से वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट चाहिए ना, जैसे यहाँ पर भी, यहाँ पर, वैसे यहाँ पर भी तो चाहिए, लेकिन वॉल्यूम्स तो है ही नहीं। अगले दिन प्राइस देखो अपसाइड की तरफ जा रहा है, लेकिन वॉल्यूम्स तो है ही नहीं। फिर क्या हुआ, इस कैंडल ने, इस ब्लू वाली कैंडल ने एक रेंज क्रिएट कर दी। अब इस रेंज के बाद में क्या हो रहा है, एक दो तीन, अट्ठारह तारीख की जो कैंडल आप देख रहे हो, इस दिन पता है क्या हुआ, इस दिन वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए। एक तो हुआ स्ट्रक्चर, मार्किंग हम डिलीट कर रहे हैं सारी, एक तो हुआ स्ट्रक्चर, दूसरा हुआ इंटरनल स्ट्रक्चर के अंदर नया स्ट्रक्चर क्रिएट होता है। और हमें मालूम है कि ट्रेड एग्जीक्यूट करने की सही जगह, सही प्लेस क्या है, अब यहाँ से प्राइस कर क्या रहा है, इसको बहुत हम फिर से शायद दो या तीन बार ये बात बोल चुके हैं, बहुत अच्छे से समझना, समझ में ना आए तो रिपीट करना, रिपीट कर करके देख। जो लोज हैं अप साइड की तरफ बढ़ रहे हैं, मतलब डिमांड्स अप साइड की तरफ जा रही हैं, सप्लाई तो लगातार ब्रेक हो रही है, सप्लाई के ब्रेकआउट्स हो रहे हैं, सप्लाई के ब्रेकआउट्स हो रहे हैं। अब यहाँ पर क्या हुआ कि वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, लग, यहाँ देखिए नहीं हुए, यहाँ पर भी नहीं हुए, लेकिन यहाँ वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। इस दिन प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ नहीं निकला, इसने गैप अप ओपनिंग दिखा दी। अब गैप अप के बाद में अगर ये वीक है तो प्राइस को नीचे की तरफ आ जाना चाहिए। ये कर क्या रहा है, ये लोस को अप साइड की तरफ शिफ्ट कर। और जो चीज़ हम देख रहे हैं इसके अंदर, जो यहाँ चार्ट पर आपको नहीं दिखाई पड़ेगी, ये रैमको का चार्ट है, हम चले जाएंगे सिक्योरिटी वाइज आर्काइव पर, इसको एक बार हम रिफ्रेश कर लेते हैं। रिफ्रेश करके हम क्या करेंगे, यहाँ से रैमको को कॉपी कर लेते हैं। कॉपी किया एंड आप सिंबल में जाकर के इसे पेस्ट कर दो, इसको आप रन कर दो। वन वीक का डाटा हमको मिल जाएगा। हमें इससे ये पता चल जाएगा कि जो डिलीवरीज हैं, देखो यहाँ पर कितनी वॉल्यूम्स ट्रेड हुई हैं, ये तो इंट्राडे की हैं, बाकी छः लाख डिलीवरीज इसके अंदर उठी थी। डिलीवरीज इन द सेंस कि छः लाख क्वांटिटी लोग अपने घर लेकर के गए थे, इसको ओवरनाइट उन्होंने होल्ड किया था। कुछ समझ में आ रहा है ना, आपस में चीज़ें कोरिलेट हो रही हैं। अगर कुछ भी ऐसा कंफ्यूजिंग लगना है तो उसको कमेंट कर देना, उसको और थोड़ा सा हम कोशिश करेंगे इंप्रूव करने की। बाकी जितनी हमारी समझ है, जितना एक्सपीरियंस है, उसके अकॉर्डिंग प्रयास हम यही करें कि बहुत अच्छे से समझ में आए। फिर भी कहीं पर अगर कंफ्यूजिंग लगे तो नेक्स्ट टाइम के लिए इंप्रूवमेंट हो अपने वीडियोस में, तो इतनी हेल्प आप कर सकते हो कि उसको कमेंट कर देना कि यहाँ पर थोड़ा सा समझ में नहीं आया तो उसको हम आगे चल के उसको कोशिश करेंगे और बेहतर से बेहतर करने की। प्राइस ने लो ब्रेक नहीं किया, लो उसको अप साइड की तरफ शिफ्ट किया, लो ब्रेक नहीं किया, लो उसको अप साइड की तरफ शिफ्ट किया। यहाँ पर 18 को डिलीवरीज भी आई और बहुत हैवी क्वांटिटी में डिलीवरीज आई, ये तो स्ट्रांगनेस की निशानी है। प्राइस अगर स्ट्रांग है तो हम ये देख रहे हैं कि अगर इसे इस ब्लैक वाली कैंडल के हाई पर ट्रेड किया जाए तो ज़्यादा चांसेस हैं, क्योंकि यही हमारा एक सप्लाई जोन है। सप्लाईज के पास से अगर हम ट्रेड करेंगे तो अभी तक रैमको के अंदर क्या हुआ कि सप्लाई को रैमको ने बहुत अच्छी तरह से डिमांड में कन्वर्ट कर दिया, डिमांड्स इंक्रीज ही होती चली जा रही हैं। सो यहाँ पर भी इसकी डिमांड्स आज बढ़ी, डिलीवरीज क्वांटिटीज बढ़ी, और जिस दिन डिलीवरीज बढ़ी तो उस दिन बहुत हैवी क्वांटिटी में ये ट्रेड भी हुआ था। और प्राइस अभी हमारा एक रेंज के अंदर है, ये अपने लोज को भी ब्रेक नहीं कर रहा है, प्राइस अपने लो को अप साइड की तरफ बढ़ाता ही चला जा रहा है, तो ये तो स्ट्रांग हुआ ना। एक चीज हम आपको और दिखाते हैं, हाई टूटा नहीं टूटा, हाई टूटा नहीं टूटा, हाई टूटा। इस वाली कैंडल का हाई कब ब्रेक हुआ? कल। डिलीवरीज 18 को अगर डिलीवरीज उठी हैं और 18 की कैंडल को 19 की कैंडल ने कर दिया था ब्रेक, इसका क्या मतलब होता है? मतलब इस डिलीवरीज के उठने के बाद से इसके अंदर प्रेशर बना अपसाइड की तरफ। बेशक प्राइस हमारा उस दिन ऊपर की तरफ नहीं गया था, ऊपर जाकर के वो नीचे की तरफ गिर गया था, लेकिन हमें ये तो समझ में आ गया ना इससे कि प्राइस हमारा स्ट्रांग है। क्योंकि ये वीक होता है तो ये जो लो लगातार ब्रेक प्रोटेक्ट हो रहे थे, ये लो कम से कम ब्रेक तो होते ना। जितना आसान हाई ब्रेक करना था उतना ही आसान लो ब्रेक करना था।
तो इसने हाई को क्यों ब्रेक किया? लो ब्रेक कर देता ना। मे भी हो सकता है चलो ये गलती से हो गया हो, कल नहीं हुआ वो आज हो जाता, लेकिन आज क्या हुआ, वो तो प्राइस अपने प्रीवियस सप्लाई जोन के पास में आते ही ऊपर की तरफ चला गया। ये हुआ। अब चलिए ये मार्किंग हम कर देते हैं रिमूव। देखो ये सप्लाई और डिमांड का ही पूरा गेम है, कुछ ऐसा नहीं कि मनगढ़ंत चल रहा हो। अप साइड की तरफ है। आपको याद ट्रेड हमने कितने बजे एग्जीक्यूट किया था, तब से हम इसके अंदर बैठे हुए हैं। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हम आते हैं। लोअर टाइम फ्रेम पर क्या हुआ, इस जोन के अंदर देखो प्राइस कितनी देर तक रुका रहा है और जब ब्रेक हुआ है तो फिर सीधे अप साइड की तरफ ही चला गया। हमारा स्विंग एरिया कौन सा है, हमारा स्विंग एरिया कौन सा है, ये वाला पॉइंट। ये ब्लैक वाली कैंडल हमारा स्विंग एरिया है। ग्रीन कैंडल क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उसके अगले दिन डिलीवरीज उठी थी और ये एक मदर कैंडल थी। तो यहाँ पर प्राइस अचानक से ऐसे ब्रेक नहीं करेगा, थोड़ा सा हर्डल लेता है, हम इसको रिमूव कर देते हैं। हमें रीडिंग्स करनी है अपने सप्लाई जोन या अपने डिमांड जोन के पास। अब हम आ जाते हैं लोअर टाइम। हमें ये बातें समझ में आ गई कि हमें ट्रेड में पोजीशंस अगर लेनी है तो किस जगह से लेनी है और किस दिशा में अपनी पोजीशंस क्रिएट करनी है। 899 का ये पूरा अपना एरिया अपने पास आ गया। अब इसके बाद में देखो क्या प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ जा रहा है, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए हैं ना, यहाँ पर भी ब्रेकआउट हो गया हाई वॉल्यूम से। प्राइस ने क्या किया, एक मदर कैंडल फॉर्म कर दी लोअर टाइम फ्रेम पर। प्राइस अपसाइड की तरफ गया और ये फिर से लो की तरफ आ गया। अगेन देखो ये अपसाइड की तरफ जाने लगा। फिर से क्या हो रहा है, हाई टाइम फ्रेम पर तो प्राइस अपने डिमांड्स को प्रोटेक्ट कर रहा है, अपने लोज को प्रोटेक्ट कर रहा है, हाई को ब्रेक कर रहा है। यहाँ पर देखो वही हुआ, एक मदर कैंडल फॉर्म हुई, प्राइस अपने लो को प्रोटेक्ट कर ले गया। अगर इसने 915 का हाई ब्रेक किया तो लो भी तो ब्रेक कर सकता था ना, लेकिन नहीं, इसने अपने डे टाइम फ्रेम का जो पॉइंट ऑफ एक्शन है, जिसको कि सप्लाई और डिमांड से हम लोगों ने निकाला, उसे प्रोटेक्ट किया गया। यहाँ पर प्राइस नीचे की तरफ आया और वापस से देखो ये ऊपर की तरफ चला गया, फिर से प्राइस नीचे की तरफ आ रहा है, फिर से अप साइड की तरफ जा रहा है। वॉल्यूम्स लगातार बढ़ रही हैं, वॉल्यूम्स लगातार बढ़ रही हैं, यहाँ पर भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, ये भी वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं, लगातार वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो रहे हैं। मतलब क्या है, ये एक ऐसा जोन है कि अगर यहाँ पर हम लोग अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, निशानी और इसके सिम्टम्स तो हमें मॉर्निंग से समझ में आ गए ना कि क्या हो सकता है। सेल तो करना नहीं, हमें तो करना तो बाई ही है। अब बाई करने के सिम्टम्स कौन कौन से होंगे? अगर रैमको सीमेंट को नीचे गिरना है तो इसे क्या करना होगा, प्राइस को अपने लो को ब्रेक कर देना होगा। जैसे हाई ब्रेक हुआ वैसे ही लो भी तो ब्रेक हो सकता था, लेकिन प्राइस ने क्या किया, हाई ब्रेक किया विद वॉल्यूम ब्रेक किया। अब एंट्री करने की जो एक सही जगह हमको समझ में आई कि जब प्राइस लो वॉल्यूम से नीचे की तरफ गिर रहा है, तो ये जो 935 की कैंडल थी ना, 935 की कैंडल का आप हाई मार्क कर लो। अगर प्राइस इसके ऊपर हाई वॉल्यूम से सस्टेन कर गया तो फिर आप काम कर सकते हो। हमने क्या किया, 935 की कैंडल को मार्क किया, प्राइस ने अगली ही कैंडल में हाई वॉल्यूम के साथ अप साइड की तरफ क्लोजिंग दे दी। वापस से प्राइस जब नीचे की तरफ आया ना यहाँ पर, तब जाकर के इस जगह पर हमने कहीं अपना ट्रेड एग्जीक्यूट किया था इन दो कैंडल्स के पास में। और जो स्विंग था यहाँ पर हमने अपना स्टॉप लॉस लगा दिया था। कितना था हमारा प्राइस, कितना था, नाइन ट्वेंटी फोर। अच्छा ये अभी तो बताया था हमने आपको कि जो एंट्री थी वो nine zero two point four zero पर हमने लगाई थी। एग्जीक्यूशन थोड़ा दूर पर हुआ। एग्जीक्यूट कितने पर हुआ था? Nine zero two point ninety five पर एग्जीक्यूट हुआ था। तो मार्क तो चलिए हम ये करते हैं। बाकी नाइन फिफ्टी थ्री पर देखिए ट्रेड हमने एग्जीक्यूट किया था नौ बजकर तिरपन मिनट पर, है ना। Eight ninety seven double five पर स्टॉप लॉस था। सो ये तो प्राइस, हाँ ये था और एट हुई है, लेकिन एक कैंडल बस बन जाए ना काम हो जाएगा अपना। आप साइड की तरफ थोड़ा सा एक थोड़ा सा भी अगर हमें मूव मिल गया तो मज़ा आ जाएगा। तो यहाँ पर क्या था, स्टॉप लॉस कितने पर था, दस नाइन फिफ्टी थ्री पर। ये देखने हम क्या आए थे, नाइन फिफ्टी थ्री पर हमने ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था अपना नौ तिरपन पे। तो नौ तिरपन कितना था, नौ तिरपन पर हमने ये लगाया था अपना ऑर्डर नाइन फिफ्टी थ्री। हाँ ये वाली कैंडल्स जो थी, है ना, इन कैंडल्स के फॉर्म हो जाने के बाद में फिर हमने अपने ऑर्डर्स लगाए थे इसके आसपास में। एंट्री, स्टॉप लॉस, और अभी हम वेट कर अपने टारगेट्स के लिए। एग्जीक्यूट करने के बाद में बिल्कुल इत्मीनान से बैठो, कोई जल्दबाजी नहीं, ओवर एनालिसिस तो बिल्कुल मत करो। जितना ज़्यादातर लोग करते हैं कि अगर ट्रेड प्रॉफिट में चल रहा है तो अंदर ही अंदर एक कॉन्फ्लिक्ट पैदा होता है कि करें तो अब क्या करें, आगे क्या होगा, क्या जो टारगेट है या जो प्रॉफिट हो रहा है वो कम हो जाएगा या जो मेरा स्टॉप लॉस है स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, प्राइस अप में जाने में टेंशन ले रहा है, देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट नहीं हो रहे, या फिर अगर आप इंडिकेटर्स वगैरह के थ्रू काम करो तो इंडिकेटर्स तो हैं ही, वो फॉल्स सिग्नल देने में सबसे माहिर होते हैं। अब अगर कहीं गलती से आप किसी इंडिकेटर के भरोसे बैठे हुए हो तो वो आपको और झूला झुलाता है। Moral of the story, execute कर दिया ट्रेड तो फिर आंख बंद करके बैठ जाओ, या तो टारगेट या स्टॉप लॉस। आपको एनालिसिस करनी है, एग्जीक्यूशन के पहले कर लो, मन है ट्रेड करने का करो, मन नहीं है मत करो। कर तो रहे हैं लेकिन कम कैपिटल और कम स्टॉप लॉस के साथ करेंगे, ज़्यादा रिस्क नहीं लेंगे हम। अच्छा कर तो दिया है, चलो निकल जाते हैं। और एक साइकोलॉजी के अकॉर्डिंग क्या होता है कि जितने भी रूल्स रेगुलेशंस आपने बनाए हैं, आप रनिंग ट्रेड में उन रूल्स और रेगुलेशंस को फॉलो नहीं करते हो। मन में ये आता है ये ट्रेड बस हम कर लें, बाकी रूल रेगुलेशन हम अगली ट्रेड से फॉलो करते रहेंगे। पता चला अभी इसमें 500 का लॉस हो रहा है, अभी ये लॉस बढ़ करके हमारा 1500 हो जाए। अब आपकी पॉकेट तो अलाउ कर रही है कि आप पाँच सौ रुपये का या तीन सौ या पाँच एक हज़ार का स्टॉप लॉस लगाओ, जस्ट फॉर एग्जांपल कि हज़ार रुपये का स्टॉप लॉस आपकी पॉकेट आपको अलाउ कर रही है, लेकिन आपने स्टॉप लॉस बना लिया है पंद्रह सौ रुपये का, तो डर लगेगा ना। तो स्टॉप लॉस उतना ही जितना मेरी पॉकेट अलाउ कर रही है। अब आप आखिरी तक होल्ड कर पाओगे नहीं। हज़ार रुपये आपकी पॉकेट अलाउ कर रही है कि आप पाँच सौ रुपये का स्टॉप लॉस लगा सकते हो तो पाँच सौ का ही लगाओ। पाँच सौ का मतलब कि जब तक पाँच सौ का लॉस मेरा हो नहीं जाएगा ना, हम तब तक हम वेट करेंगे। पेशेंस रखो। अगर एस एल देना नहीं आता मार्केट में तो फिर बड़ा प्रॉफिट या टारगेट आप वेट नहीं कर सकते। तो जो भी आपकी किस्मत में वो मार्केट आपको देगी ही देगी। सो जस्ट पेशेंस। वेट करते हैं। अभी करीब दो बजकर दस मिनट पर ये कैंडल हमारी बनकर ख़त्म हो जाएगी।
तो तीन दस करीब वन आवर का समय है, जैसा भी होगा लेकर के हम लोग यहाँ से अपना प्रॉफिट निकलेंगे, पहले नहीं निकलेंगे। चार्ट को आप देखते रहना, या तो चाहिए हमको टारगेट या हमें चाहिए अपना स्टॉप लॉस। हम बीच में फ़िलहाल आज तो नहीं ही निकलेंगे। सिचुएशंस देख करके अपनी स्ट्रेटजी कभी कदार बहुत कम ऐसा होता है कि हमें चेंज करना पड़े, अदरवाइज़ हम कभी चेंज नहीं करते। एक बार ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया तो फिर तय है, या तो स्टॉप लॉस या फिर टारगेट हम बीच में नहीं निकलेंगे, नहीं निकलेंगे, नहीं निकलेंगे। एसएल हमने जो लगा दिया है एसएल हमारा सेफ रहेगा, हम एसएल को फिर टच भी नहीं करते। ऑप्शंस में भी जो स्पाइक्स बनती ना, इन बड़ी स्पाइक्स की वजह से आप लोग अपनी स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करते हो, वहाँ पर सेंस दूसरा बन जाता है। लेकिन हमारा अपना जो मेरी तरफ से या एक तरह से कहें जो एक प्रोफेशनल माइंडसेट होता है स्टॉप लॉस का, वो हम आपको बता रहे हैं अभी। देखिए, मान लीजिए हमने रैमको सीमेंट ट्रेड किया, जब हम एग्जीक्यूट कर रहे थे 952 53 के आसपास, तब प्राइस चला था 902.40। उस वक्त की हमारी एनालिसिस हायर और लोअर टाइम फ्रेम के अकॉर्डिंग जो सबसे सेफ स्टॉप लॉस बन रहा था वो था ये। स्ट्रॉन्ग स्टॉप लॉस का मतलब ये समझिए कि ये हमारा एसएल एरिया है, ये हमारा एंट्री का पॉइंट है। अब अगर हम कोई ट्रेड एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मान लीजिए हमने 953 पर ये ट्रेड एग्जीक्यूट किया था मॉर्निंग में, उस वक्त हमारे जो सबसे सेफ एरिया था स्टॉप लॉस लगाने का वो ये था। सेफ स्टॉप लॉस का मतलब ये कि प्राइस अगर अप साइड में जाते जाते गिरा भी तो ये हमारे एंट्री पॉइंट तक आना चाहिए। एंट्री पॉइंट आपका इतना स्ट्रांग होना चाहिए। यहाँ पर प्राइस आया, वापस से पलट के अप साइड की तरफ चला जाए। ये नहीं कि एंट्री हम यहाँ पर ले रहे हैं, यहाँ पर ले रहे हैं, कहीं पर भी एंट्री नहीं, एंट्री वहीं पर जो हमारा बहुत स्ट्रॉन्ग एरिया हो, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस। अब इस जगह पर अगर आप अपनी एंट्री लोगे, इस स्टॉप लॉस को अगर उस लेवल के नीचे रखोगे तो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा पॉसिबिलिटीज़ हैं कि मार्केट यहाँ तक आए और यहाँ से वापस से फिर अपसाइड की तरफ चली जाए, क्योंकि एंट्री आपने बहुत एक स्ट्रॉन्ग जोन पर ली है, अच्छी अच्छी जगह पर ली है। अब प्राइस तो हमारा मूव कर रहा है ऊपर की तरफ, इस जगह पर ट्रेड कर रहा है। अब हम क्या करें कि हमारा जो स्टॉप लॉस है यहाँ पर लगा हुआ, वो स्टॉप लॉस उठा करके हम यहाँ पर शिफ्ट कर देंगे। हम जैसे शिफ्ट करेंगे ना, मार्केट कुछ ना कुछ करके, हमें तो मॉर्निंग में मालूम था ना कि अगर गिरी मार्केट तो यहाँ पर आने की पॉसिबिलिटी सबसे ज़्यादा है। मे बी चांस है रेड कैंडल तक आ जाए, रेड लाइन तक आ जाए, लेकिन चांसेस कम है। ग्रीन कैंडल तक आ जाने के चांसेस ज़्यादा हैं इसके, ग्रीन लाइन तक। तो हम कोशिश तो यही करेंगे कि इस ग्रीन लाइन के नीचे अपना स्टॉप लॉस हम लगा दें। अब हमने खुद ही उठा करके स्टॉप लॉस यहाँ पर लगा दिया, प्राइस रिट्रेस होने के लिए नीचे की तरफ आया, उसने एक्चुअली आपका मॉर्निंग वाला स्टॉप लॉस नहीं लिया, अभी जो आपने ट्रेल किया स्टॉप लॉस वो ले लिया, और फिर प्राइस आपका इस ग्रीन वाली लाइन तक आपके एंट्री तक आया, वापस से फिर ऊपर की तरफ चला गया। यही होता है, ज़्यादातर यही होता है, तो इसलिए स्टॉप लॉस को ट्रेल नहीं करते। और फिर से वही बात, ऑप्शन में क्या है, एक दो तीन बड़ी बड़ी कैंडल बन गई, बीस परसेंट तीस परसेंट की कैंडल फॉर्म हो रही हैं, क्या करें, यहाँ लगा दें, यहाँ लगा दें, फटाक से प्राइस जैसे नीचे आप कट गए, तो वहाँ लगाने का अपना बेनिफिट होता है। लेकिन जब हम ऑप्शन ट्रेड करते हैं तो वहाँ पर भी एसएल ट्रेल नहीं होगा, एक बार जो हो गया सो हो गया। स्पॉट प्राइस पर सारी रीडिंग्स होंगी, एनालिसिस हम करेंगे अपने प्रीमियम के ऊपर, प्रीमियम चार्ट के ऊपर, और तब आगे की तरफ अपनी एनालिसिस होगी।
सो, आज का वीडियो काफ़ी बड़ा हो गया है एंड आई होप कि काफ़ी हेल्पफुल भी रहा होगा ये। अभी उम्मीद उम्मीद क्या, कुछ कुछ तो मार्केट नाटक नौटंकी करती ही है, वो ड्रामा करेगी, यहाँ से नीचे की तरफ कोशिश करेगी कि नीचे की तरफ जाएं। जो भी बायर्स हैं जिन्होंने यहाँ पर कहीं बाई किया है अभी उनको नीचे निकाले तो मे भी हो सकता है वो यहाँ तक या यहाँ तक आए, छोटी छोटी कैंडल्स फॉर्म करके फिर से अपसाइड की तरफ जाए। ऐसा ही करती मार्केट, यही करती है, इसका नेचर है। डरना घबराना नहीं है, हम होल्ड करेंगे उसको लास्ट तक, ठीक है। So thanks, good bye. Video अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा and I hope we will meet again.